Friends, welcome to LEARN INDIA OFFICIAL channel. तो मैं आप लोगों को अब मैं करवाऊंगा सामान्य अध्ययन, जो सारे SSC, CGL, LDC और रेलवे और, और सारे कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट रहेगी, स्टेट लेवल के भी। तो मैं चलिए स्टार्ट करता हूँ। और स्टार्ट करने से पहले थोड़ा आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे इस चैनल को ज़रूर सपोर्ट करें, LEARN INDIA OFFICIAL। Okay dear, चलिए स्टार्ट करते हैं। ये है सामान्य अध्ययन। तो फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि संगम साहित्य से भारत के किस भाग के इतिहास का पता चलता है? संगम साहित्य से। ओके डियर, तो आप लोग को थोड़ा सोचने का टाइम मिलेगा, तो आप लोग ज़रूर आंसर को सोच के बताइएगा। यहाँ आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, दक्षिणी Bharat. Okay dear, second question चलते हैं। सेकंड क्वेश्चन में दिया है कि वैदिक सभ्यता की क्या विशेषता नहीं थी? जो वैदिक सभ्यता चल रही थी उसमें क्या विशेषता नहीं थी? तो यहाँ टू का बी हो जाएगा, नगरीय जीवन। नगरीय जीवन जो वैदिक सभ्यता में नहीं थी। उसके बाद ये बहु विवाह, कृषि व्यवस्था, धार्मिक जीवन, ये तीनों थी। चलिए थर्ड क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन में दिया गया है कि अंग साहित्य किस धर्म से संबंधित है? तो अंग साहित्य संबंधित है जैन धर्म से। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगी। Next question, question number four दिया गया है, मैक, मैक्स मूलर नामक विद्वान किस लिए प्रसिद्ध है? मैक्स मूलर नामक विद्वान हो जाएगा ऑप्शन ये करेक्ट, वेदों का अध्ययन। मैक्स मूलर नामक विद्वान वेदों के अध्ययन से के लिए प्रसिद्ध है। ओके डियर, चलिए फाइव नंबर फाइव में दिया है मौर्य काल की कौन सी विशेषता थी? मौर्य काल की विशेषता कौन थी? चारों ऑप्शन दिया गया है, आप लोग को आंसर सोचना है। तो ये विशेषता हो जाएगा ऑप्शन बी, सरकारी बाजार नियंत्रण, ये मौर्य काल की विशेषता थी। सिक्स नंबर, सिक्स नंबर में है कि कौन सा शासक जैन था? मतलब इनमें चार ऑप्शन में से कौन सा शासक, शासक था जो जैन धर्म को अपनाया था? तो ये अपनाया था किसने? चंद्रगुप्त मौर्य ने। ओके, और ये श्रवण बेलगोला में जाकर के मतलब सन्यासी के रूप में अपना जीवन को त्याग दिए थे। चलिए सेवन नंबर में है राजपूतों का इतिहास किसने लिखा?
तो राजपूतों का इतिहास लिखा है कर्नल टांड ने, colonel Tod. Okay, option C correct हो जाएगी। एट नंबर में दिया है होलसल कहाँ राज्य करते थे? होलसल जो है कहाँ राज्य करते थे? तो ये राज करते थे आधुनिक कर्नाटक, आधुनिक कर्नाटक में होलसेल राज्य करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन नंबर दिया है मंडल क्या था? तो मंडल क्या था? मंडल प्रशासनिक विभाग था। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगी। दस नंबर में दिया है मोहम्मद बिन तुगलक ने योजना बनाई थी। मोहम्मद बिन तुगलक ने कौन सी योजना बनाई थी? चार ऑप्शन दिया गया, आप लोगों को सोच के आंसर बतानी है। तो उन्होंने योजना बनाई थी खुरासन विजय। Okay dear, option B correct हो जाएगी। ग्यारह नंबर में दिया गया है कि फिरोज तुगलक के समय क्या हुआ, यानी फिरोज शाह तुगलक के समय क्या हुआ था। ऑप्शन दिया जजिया कर ब्राह्मणी पर लगाया गया, सामंती व्यवस्था स्थापित की, कला का प्रोत्साहन दिया, इनमें से कोई नहीं। तो ये ग्यारह का ये हो जाएगा करेक्ट आंसर। जजिया कर ब्राह्मणों पर लगाया गया था कब? फिरोज शाह तुगलक के शासन के समय। चलिए ट्वेल्व नंबर में दिया गया है कि किस युद्ध के बाद दक्षिण में हिंदू युद्ध, हिंदू राज्य का पतन हुआ। यानी दक्षिण जो एरिया है इंडिया का, उसमें किस युद्ध के बाद हिंदू राज्य का पतन हो गया था? तो ट्वेल्व का बी करेक्ट हो जाएगी, तालीकोटा का युद्ध। Okay dear, next question तेरह नंबर, मंगोल आक्रमण किसके समय हुए? मंगोल आक्रमण किसके समय हुआ था? तो मंगोल आक्रमण इल्तुतमिश के समय हुआ था। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगी। इल्तुतमिश गुलाम वंश से संबंधित थे। ओके डियर, आगे दिया है चौदह नंबर में चंगेज खां कौन था? आप लोगों को बताना है कि चंगेज खां कौन था। ऑप्शन दिया गया है चंगेज खां मंगोल था। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगी। चलिए पंद्रह नंबर में दिया है चौथ क्या था? चौथ क्या था? ऑप्शन दिया गया, आप लोग थोड़ा सोच के बताएं, तब तक मैं आंसर बताता हूँ। ये हो जाएगा मराठा द्वारा लिया जाने वाला कर। मराठा द्वारा जो लिया जाने वाला कर था वह चौथ था। सिक्सटीन नंबर में है कि पंजाब को अंग्रेजी राज्य में किसने मिलाया? पंजाब को अंग्रेजी राज्य में किसने मिलाया? डलहौजी ने मिलाया था। Okay dear, option B correct हो जाएगी। आगे सत्रह नंबर में दिया है कि वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट किसने हटाया? वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट किसने हटाया? लॉर्ड रिपन ने। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगी। अब एट्टीन नंबर में दिया है प्रार्थना समाज की स्थापना किसने की थी? चलिए आंसर दीजिए। प्रार्थना समाज की स्थापना रानाडे ने किया था। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगी। ओके, उन्नीस नंबर में दिया है कौन सा नेता आर्य समाजी था? इनमें से चार ऑप्शन में से कौन सा नेता जो था आर्य समाजी था? आर्य लोग जो जिस तरह से करते थे वो भी इसी तरह से करते थे। तो ये हो जाएगा option C, Lala Lajpat Rai. Okay dear, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आगे दिया है ट्वेंटी में कि कौन शिक्षक, राजनीति, पत्रकार तथा शोधकर्ता था? ओके डियर, शोधकर्ता था। इनमें से कौन जो शिक्षक भी थे, राजनीतिज्ञ भी थे, पत्रकार भी थे और शोधकर्ता भी थे? ओके, तो ट्वेंटी का डी हो जाएगा। बाल गंगाधर तिलक, ये शिक्षक भी थे, ओके, और राजनीति भी थे, पत्रकार भी थे और शोधकर्ता भी थे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ दिया है ट्वेंटी वन में कि इनकलाब जिंदाबाद नारा किसने दिया था, यानी किसका था? ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन का सी हो जाएगा, मोहम्मद इकबाल। इकबाल लिखा है लेकिन मोहम्मद इकबाल होता है। Okay dear, option C correct हो जाएगी। ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू में दिया है जिन्ना के समय क्या ठीक है, जिन्ना के विषय में क्या ठीक है, सॉरी समय बोल दिए थे, यहाँ दिया गया क्या ठीक है उसके बारे में, ठीक। तो ट्वेंटी टू का ये होम रूल लीग का समर्थन था, यस होम रूल का समर्थन था ही। असहयोग आंदोलन का विरोध किया, किए थे, और ये है बेवल योजना का विरोध, ये सारा किया था वो, ठीक। इसीलिए सभी सही हैं जो भी बोला गया है। मोहम्मद जिन्ना पाकिस्तान से मतलब प्रधानमंत्री फर्स्ट बने, तो, तो ये सब करे हुए करेंगे। ये हो गया। और ट्वेंटी थ्री में दिया राजगोपालचारी योजना के विषय में क्या सही है? राजगोपालचारी की योजना के विषय में क्या सही है?
तो ट्वेंटी थ्री का ये करेक्ट हो जाएगी। ओके डियर, कुछ कांग्रेसियों ने विरोध किया राजगोपालचारी योजना जो है, कुछ कांग्रेसियों ने क्या किया था, इसको विरोध किया था। चलिए ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर में दिया है कौन कांग्रेस का सभापति नहीं था? कांग्रेस का सभापति कौन नहीं था? तो ट्वेंटी फोर का सी हो जाएगा, लाला लाजपत राय। ओके डियर, चलिए आगे दिया है ट्वेंटी सिक्स नंबर में कि भारत और म्यांमार के बीच सीमा निर्धारित करने वाली पर्वत श्रेणियां हैं। ये जो भारत है और म्यांमार के बीच में, ये भारत हो गया, ठीक, और इधर म्यांमार है, तो इसके बीच में पर्वत श्रेणियां कौन कौन सी हैं? तो ट्वेंटी सिक्स का हो जाएगा ऑप्शन ए, खासी, पटकाई और अराकान ओमा। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया ट्वेंटी सेवन में, निम्न स्थानों में से किस एक में रुधिर वर्षा होती है? रुधिर वर्षा होती है किस स्थान में? तो ट्वेंटी सेवन का हो जाएगा ए, इटली। इटली में रुधिर वर्षा होती है। पता नहीं कैसे रुधिर वर्षा होती है, ये तो सोचने की बात है, लेकिन यहाँ क्वेश्चन दिया गया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थोड़ा समझ सकते हैं। अब यह ट्वेंटी एट में नागरिक की दृष्टि से भारत है, नागरिक की दृष्टि से भारत क्या है? आप लोग आंसर को सोचें, तब तक मैं बताता हूँ। ये हो जाएगा ऑप्शन ये, एक मध्यम निम्न नगरीकृत देश। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन twenty nine, twenty nine में दिया है मकर रेखा नहीं गुजरती है। मकर रेखा कहाँ से नहीं गुजरती है? ये हो जाएगी बोलिविया से नहीं गुजरती है। ऑप्शन ये करेक्ट हो जाएगी। ओके डियर, थर्टी नंबर में दिया है कि पेट्रोलियम उत्पादन की दृष्टि से निम्नलिखित देशों का आरोही क्रम है। पेट्रोलियम उत्पादन की दृष्टि से आरोही क्रम, ये सब थोड़ा कंफ्यूजन वाली है, इसलिए आप लोग जरूर याद रखें। तो ये हो जाएगा ऑप्शन ये करेक्ट। ओके डियर, चीन, ईरान, संयुक्त राज्य अमेरिका, सऊदी अरब आरोही क्रम में। चलिए थर्टी वन, थर्टी वन में दिया है राज्यसभा के सदस्यों के चुनाव की विधि है। राज्यसभा के सदस्यों की चुनाव की विधि क्या है? ऑप्शन दिया गया है।
ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगी, एकल संक्रमणीय मत प्रणाली। ओके डियर, चलिए थर्टी टू, थर्टी टू में है कि संसद की कौन सी समिति नियंत्रण एवं महालेखा परीक्षा रिपोर्ट प्रतिवेदनों की समीक्षा करती है? संसद की कौन सी समिति? ओके डियर, तो थर्टी टू का हो जाएगा ऑप्शन डी, सार्वजनिक लेखा समिति। थर्टी थ्री में दिया गया है सिख गुरु तेग बहादुर को किसने मृत्युदंड दिलवाया? सिख गुरु तेग बहादुर को किसने मृत्युदंड दिलवाया? आप लोग को ऑप्शन दिया गया, आप लोग आंसर बताने की कोशिश करें। ओके डियर, तो थर्टी थ्री का सी हो जाएगा, औरंगजेब। चलिए थर्टी फोर में है अग्नि का आविष्कार किस काल में हुआ? अग्नि का आविष्कार किस काल में हुआ था? ऑप्शन दिया गया है, आप लोग सोचें। ये मध्य पाषाण काल में हुआ था। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगी। आगे है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है डियर फ्रेंड्स, ये हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम SSC जितने हैं पूरे सबके लिए इम्पोर्टेंट है, रेलवे के लिए भी इम्पोर्टेंट है, ओके, और डिफेंस में जितने हैं सारे के लिए इम्पोर्टेंट है, और हर स्टेट लेवल के भी एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है। इसलिए आप लोग पूरे क्विज के रूप में इसे लें, और नहीं पता तो आप लोग मेरा आंसर देखें। ओके डियर, और आप लोग से रिक्वेस्ट है कि subscribe my channel. Okay dear, support me. आगे दिया है नील नदी के देवता को किस नाम से पुकारा जाता है? नील नदी के देवता को किस नाम से पुकारा जाता है? तो ये हो जाएगा ओरिसिस। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगी। थर्टी सिक्स में दिया है कि प्राचीन समय में कौन लोग अपने देश को संसार का केंद्रीय कहते हैं? कौन सी लोग अपने देश के संसार को केंद्रीय कहते हैं? केंद्रीय राज्य कहते हैं। ओके डियर, तो थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स का सी हो जाएगा यूनानी। यूनानी लोग जो हैं क्या कहते हैं? अपने देश को संसार का केंद्रीय राज्य बोलते हैं। चलिए थर्टी एट में दिया गया है प्रसिद्ध मैग्ना कार्टा पर इंग्लैंड के किस राजा ने हस्ताक्षर किए? प्रसिद्ध मैग्ना कार्टा, ऑप्शन दिया गया चारों, आप लोग आंसर बताएं। थर्टी एट का बी हो जाएगा हेनरी सेवन।
चलिए थर्टी एट में दिया है, थर्टी एट, थर्टी एट दो क्वेश्चन है डियर, चलिए कोई दिक्कत नहीं। दिया संयुक्त राज्य के किस राष्ट्रपति को दास प्रथा उन्मूलन का श्रेय दिया जाता है? ओके, तो ये हो जाएगा अब्राहम लिंकन। ओके, हमको लगता है शायद ये थर्टी सेवन, यस ये थर्टी सेवन होगा, तो थर्टी सेवन का जॉन किंग हो जाएगा फ्रेंड्स, जॉन किंग। प्रसिद्ध मैग्ना कार्टा पर इंग्लैंड के किस राजा ने हस्ताक्षर किए? जॉन किंग जॉन ने, ऑप्शन सी, ये थर्टी सेवन होगी। ओके डियर, थर्टी सेवन। आगे दिया थर्टी नाइन में कि सन 1917 की क्रांति से पूर्व रूस का अंतिम सम्राट कौन था? रूस का अंतिम सम्राट कौन था? तो थर्टी नाइन का हो जाएगा ऑप्शन डी, जार निकोलस द्वितीय। और ये लास्ट क्वेश्चन है कि मैन कैंप, मैन कैंप का लेखक कौन था? तो 40 का हो जाएगा ऑप्शन ये, एडोल्फ हिटलर। मैन कैंप का लेखक कौन था? एडोल्फ हिटलर। ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। तो डियर यहाँ ख़त्म होती है 40, ये चालीस चालीस सेट का मैं 30 करवाऊँगा। तो आप लोग से रिक्वेस्ट है कि अगर पूरे वीडियो देखें आप लोगों को कुछ प्रॉफिट हुआ तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें dear, support me. Thanks for watching.